और मिनिमम वैल्यू किसकी? पोजीशन की, वेलोसिटी की और एक्सेलरेशन की। फिर हम निकालेंगे Time Period कि Time Period निकालते कैसे, और फाइनली हम एनर्जी इक्वेशन मतलब काइनेटिक पोटेंशियल टोटल। देखो बहुत आसान टॉपिक्स है, अब तुम सब ध्यान से समझना। सबसे पहले अपन Maximum और Minimum Value निकालेंगे। तुम्हें याद है परसों मैं तुम्हें इक्वेशन लिखना सिखाई थी कि x equal to a sine bracket में होता है ओमेगा टी प्लस फाइव। अब एक चीज तुम ध्यान से इस चैप्टर और अगले चैप्टर में एक चीज ध्यान से सुनना, चाहे साइन थीटा हो या कॉस थीटा हो, इनकी वैल्यू माइनस वन से ज्यादा होती है, मतलब माइनस वन भी हो सकती है और वन से कम होती है। मतलब साइन थीटा और कॉस थीटा की वैल्यू वन से ज्यादा हो नहीं सकती, माइनस वन से कम हो नहीं सकती। माइनस वन और वन के बीच में कुछ भी हो सकती है और वन और माइनस वन भी क्या हो सकती है, हो सकती है। तो मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, माइनस वन, Maximum कितनी हो सकती है, प्लस वन। तो अगर मैं लिखता हूं कि x equal to a sine omega t plus phi, तो अगर साइन की वैल्यू वन होगी तो, तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, a, और साइन की वैल्यू अगर माइनस वन होगी तो x की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस ए। तो कोई तुम्हें पूछे कि बताओ x की Maximum वैल्यू क्या हो सकती है, a, और x की मिनिमम वैल्यू क्या हो सकती है, माइनस ए, है ना। और होना भी चाहिए क्योंकि अगर आपकी मीन पोजीशन जीरो है तो एक एक्सट्रीम पोजीशन क्या होती है, प्लस ए, और पीछे वाली एक्सट्रीम पोजीशन क्या होती है, माइनस ए, है ना। तो ये आ जाएगा तुम्हारा x का Maximum Minimum Value. लेकिन अब अपन पूछते हैं मान लो कि वेलोसिटी की क्या होगी, तो एक तो तुम्हें वेलोसिटी निकालनी आनी चाहिए, तो v equal to होता क्या है, dx by dt होता है। A को मत छेड़ो, a को a रहने दो। साइन का डिफरेंशिएशन क्या होता है, साइन का डिफरेंशिएशन होता है कॉस, तो sine omega t plus phi का क्या हो जाएगा, cos omega t plus phi, और ओमेगा टी प्लस फाई का ओमेगा। याद रखना टी के साथ जो भी होता है उसको मल्टीप्लीकेशन में लिख दो। तो वेलोसिटी का फॉर्मूला कितना आएगा, a omega cos omega t plus phi. अब अगर मैं तुम्हें पूछूं कि बताओ Maximum Minimum Value क्या हो सकती है, अभी मैंने तुम्हें बताया कॉस की Maximum value one, minimum value minus one. तो जब कॉस की वैल्यू वन होगी तो वेलोसिटी ओमेगा ए हो जाएगी, और जब कॉस की वैल्यू माइनस वन होगी तो वेलोसिटी माइनस ओमेगा ए हो जाएगी। तो याद रखना वेलोसिटी की मिनिमम वैल्यू कितनी हो सकती है, माइनस ओमेगा ए, और Maximum वैल्यू कितनी हो सकती है, प्लस ओमेगा ए। ये भी तुम याद रखना। तो एक तो आपको एक्स के बारे में पता होना चाहिए, Maximum a minimum minus a. एक आपको वेलोसिटी के बारे में पता होना चाहिए, velocity minimum minus omega A, और Maximum वेलोसिटी कितनी हो सकती है, ओमेगा ए, या फिर इसको कई लोग Maximum स्पीड वर्ड भी देते हैं कि what can be the maximum speed in a simple harmonic motion, तो Maximum स्पीड क्या होता है, ओमेगा ए। अभी मैं तुम्हें इसका एक न्यूमेरिकल कराऊंगा।
ठीक है? अब वेलोसिटी आ गया। अब एक्सेलरेशन की बात करते हैं। तो एक्सेलरेशन क्या होता है? एक्सेलरेशन होता है डीवी बाई डी तो देखो ए तो कांस्टेंट है ओमेगा कांस्टेंट है, इनको मत छेड़ना। Cos omega t plus phi का differentiation minus sine omega t plus phi होता है। अगर तुम भूल गए तो मैं तुम्हें याद दिला दूँ, कॉस का साइन का कॉस होता है, कॉस का माइनस साइन होता है। तो देखो, अपन ने जब sine omega t plus phi का किया था तो अपन ने क्या लिखा था? Cos omega t plus phi, तो उससे अपनी वेलोसिटी आ गई थी। लेकिन वेलोसिटी को वापस डिफरेंशिएट करोगे तो आपको क्या मिलेगा? एक्सेलरेशन। तो ए ओमेगा तो कांस्टेंट है, उनको नहीं छेड़ना है। Cos omega t plus phi का minus sine omega t plus phi, और टी के साथ ओमेगा है तो वापस मल्टीप्लाई करो तो एक्सेलरेशन कितना आया? Minus omega square A sine omega t plus phi. और अब अगर मैं तुम्हें पूछूँ कि बताओ जब साइन की वैल्यू वन होगी तो एक्सेलरेशन कितना होगा? माइनस ओमेगा स्क्वायर ए। और जब साइन की वैल्यू माइनस वन होगी तो एक्सेलरेशन कितना होगा? ओमेगा स्क्वायर ए। तो कोई तुम्हें पूछे कि बताओ मैक्सिमम एक्सेलरेशन कितना हो सकता है, तो ओमेगा स्क्वायर ए, और मिनिमम एक्सेलरेशन कितना हो सकता है, तो माइनस ओमेगा स्क्वायर ए। ये आपकी मैक्सिमम और Minimum Values है एक सिंपल हार्मोनिक मोशन में। लिख लो अपनी कॉपी में इसको, लिख लो, maximum and minimum values in simple harmonic motion. तो x की maximum a, minimum minus a, velocity की maximum omega a, minimum minus omega a, acceleration की maximum omega square a, minimum minus omega square a. याद रखना ए होता है एम्पलीट्यूड, ओमेगा होता है एंगुलर फ्रीक्वेंसी। तो जो टी के साथ होता है ओमेगा और बाहर जो साइन या कॉस के साथ होता है वो होता है आपका एम्पलीट्यूड। लिख लो अपनी कॉपी में इसको, लिख लो, फिर अपन इसका न्यूमेरिकल करेंगे। इसमें कोई भी डाउट है तो तुम मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। तो x की मैक्सिमम मिनिमम a और माइनस ए, वेलोसिटी की मिनिमम माइनस ओमेगा है, मैक्सिमम ओमेगा है, एक्सेलरेशन की मिनिमम माइनस ओमेगा स्क्वायर है, मैक्सिमम ओमेगा स्क्वायर है। बस ये फॉर्मूले तुम्हें याद रखने और डेरिवेशन है ना। अब जैसे मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि if x equal to two sine three t, और मान लो एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए find maximum speed and maximum acceleration. तो बताओ कि Maximum स्पीड कितनी हो सकती है और Maximum एक्सेलरेशन कितना हो सकता है। तो कैसे करोगे देखो, सबसे पहले आप लिखो x equal to two sine three t. मैंने तुम्हें क्या कहा, जैसे इक्वेशन आए नीचे एस एच एम की इक्वेशन लिखा करो, ए साइन और ब्रैकेट में क्या आएगा ओमेगा टी प्लस फाइव। अब कंपेयर करो, साइन के साथ टू है तो ए कितना आ गया टू, टी के साथ थ्री है ओमेगा कितना आ गया थ्री, तो Maximum स्पीड कितना हो जाएगा वी मैक्स ओमेगा ए, तो थ्री टू जा कितना आ गया सिक्स मीटर पर सेकेंड। और यही तो मैं पूछे बताओ Maximum एक्सेलरेशन कितना होगा, तो वो क्या होगा ओमेगा स्क्वायर ए। तो ओमेगा कितना है, ओमेगा है अपना थ्री, तो थ्री का स्क्वायर ए कितना है टू, तो ये कितना आ जाएगा एटीन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर। ये आ गया आपका वी और ए। किसी को इसमें कोई डाउट है तो अब तुम मुझसे पूछ सकते हो, कोई भी डाउट है कि सर आपने वी मैक्स कैसे निकाला, आपने ए मैक्स कैसे निकाला, कोई भी डाउट है तो आप पूछ सकते हो यार। ओके, कोई डाउट है तो आप पूछ सकते हो, ठीक है। अच्छा कोई डाउट नहीं है तो टॉपिक लिखो अपनी कॉपी में, time period of, time period of spring mass system, time period of spring mass system. एक स्प्रिंग मास सिस्टम का Time Period कैसे निकाला जाता है, अब तुम ध्यान से देखना। सपोज करो कि हमारे पास यहाँ पे कोई दीवार है और मान लो कि इस दीवार से कोई स्प्रिंग अटैच है, ठीक है, और मान लो कि यहाँ पे एक मास है एम, और मान लो ये x इक्वल टू जीरो है, स्प्रिंग कांस्टेंट के है। अब अगर मान लो मैं तुम्हें पूछूँ कि मैंने इस मास को x distance आगे लेके गया और मैंने छोड़ दिया, तो ये करता क्या, ये मास ऑसिलेट करेगा? तो आप खुद मुझे बताओ, अगर इस मास को आप x distance आगे लेके जाओगे तो स्प्रिंग भी कितना खींचेगी x, तो स्प्रिंग कितना फोर्स लगाती है माइनस के एक्स। तुम भूल तो नहीं गए, स्प्रिंग कितना फोर्स लगाती है माइनस के एक्स। तो इस फोर्स को अपन क्या लिख सकते हैं मास इंटू एक्सेलरेशन, क्योंकि जैसे ही आप इस मास को छोड़ोगे तो स्प्रिंग मास को पीछे की तरफ बुलाएगी, तो स्प्रिंग, स्प्रिंग कितना फोर्स लगाएगी माइनस के एक्स, और फोर्स लगेगा किस पे मास पे, तो mass into acceleration equal to minus K x. तो एक्सेलरेशन को अपन क्या लिख सकते हैं माइनस के अपॉन एम एक्स। अब एक चीज तुम ध्यान रखना, अगर एक्सलरेशन के फॉर्मूले में माइनस है और एक्सलरेशन के फॉर्मूले में एक्स है मतलब अगर आपका acceleration directly proportional to minus x होता है तो इसको हम बोलते हैं सिंपल हार्मोनिक मोशन। ए के फॉर्मूले में माइनस भी होना चाहिए, ए के फॉर्मूले में एक्स भी होना चाहिए। अगर ये सिंपल हार्मोनिक मोशन है तो ए को अपन क्या पुट कर सकते हैं? माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स तो दोनों को बराबर रखो, देखो कितना आएगा। तो minus omega square x equal to minus k upon m x तो माइनस से माइनस गया, एक्स से एक्स गया, तो आपका ओमेगा कितना आया? Root of k by m. ये आ गया ओमेगा। और अगर तुम भूल गए हो तो ओमेगा क्या होता है? टू पाई बाय टी होता है। तो टू पाई बाय टी कितना आया? Root of k by m. तो यहाँ पे तुम अगर रेसिप्रोकल लोगे तो Time Period आ जाएगा two pi root m upon k. लिख लो अपनी कॉपी में। Time period of a simple of spring mass system. तो एक स्प्रिंग मास सिस्टम का Time Period कितना होता है लिख लो। Time Period का मतलब है एक पूरा ऑसिलेशन होने में कितना टाइम लगेगा, है ना? लिख लो अपनी कॉपी में। और इसमें कोई भी डाउट है तो तुम पूछ सकते हो। इस चीज को याद रखना कि अगर कोई भी स्प्रिंग है जिसका स्प्रिंग कांस्टेंट के है, अगर आप उसको एक्स डिस्टेंस खींचते हो या एक्स डिस्टेंस कंप्रेस करते हो, दोनों केस में स्प्रिंग कितना फोर्स लगाती है? माइनस के एक्स। फोर्स होता क्या है? फोर्स होता है मास इंटू एक्सेलरेशन। तो एम ए हो जाएगा माइनस के एक्स, तो ए क्या हो जाएगा? Minus k by m x. याद रखना अगर ए के फॉर्मूले में माइनस है और एक्स है तो वो क्या होता है? सिंपल हार्मोनिक मोशन। और अगर कोई भी मोशन सिंपल हार्मोनिक मोशन है तो ए को अपन क्या लिख सकते हैं? माइनस ओमेगा स्क्वायर एक्स। लिख लो अपनी कॉपी में, लिख लो। और कोई भी डाउट है इसमें तो पूछ सकते हो। टी मतलब Time Period. Time Period का मतलब होता है एक चक्कर काटने में कितना टाइम लगेगा। Two pi root m by k, m मतलब मास, के मतलब स्प्रिंग कांस्टेंट, और स्प्रिंग कांस्टेंट की यूनिट होती है न्यूटन अपॉन मीटर। कोई भी डाउट है गार्गी बेटा, कोई डाउट है मेघना, रानू कोई डाउट है, रिदम, कोई भी डाउट है तो पूछो, गगन।
ठीक है? अच्छा एक चीज तुम ध्यान से सुनना, अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि मैं इस मास को दो मीटर आगे लेके गया और फिर मैंने छोड़ दिया, तो बताओ Time Period कितना होगा? तो Time Period तो इतना ही होगा, कितना? Two pi root M by K. और ये जो दो मीटर होगा ना, ये होगा आपका एम्पलीट्यूड। तो एम्पलीट्यूड का मतलब क्या होता है कि आपका जो मास है वो ऑसिलेट करते हुए मीन से कितना आगे आ सकता है या मीन से कितना पीछे जा सकता है, वो क्या होता है तुम्हारा एम्पलीट्यूड। ठीक है, नेक्स्ट लिखो अपनी कॉपी में, Time Period of simple pendulum. Time Period of simple pendulum. एक सिंपल पेंडुलम का Time Period कैसे निकालते हैं? और सिंपल पेंडुलम का Time Period निकालने से पहले आपको दो चीजें याद रखनी है। क्या याद रखनी है? देखो, एक चीज तो ये याद रखना कि अगर मान लो आपको रेडियस are दे रखी है और मान लो ये एंगल थीटा है, तो इसको बोलते हैं हम आर्क लेंथ। इसको हम क्या बोलते हैं? ये होता है आपका आर्क लेंथ, और आर्क लेंथ का फॉर्मूला होता है x equal to R theta. Arc का मतलब होता है, आर्क का मतलब क्या होता है? आर्क होता है पार्ट ऑफ ए सर्कल। तो किसी एक सर्कल का छोटा सा पार्ट होता है ना, उसको हम बोलते हैं आर्क। जैसे मान लो कि ये एक सर्कल है, तो इसका एक छोटा सा पार्ट होता है, इसको हम क्या बोलते हैं? आर्क। और किसी भी आर्क की लेंथ कितनी होती है? कितना रेडियस है इंटू कितना एंगल है, मतलब सेंटर पे ये कितना एंगल बना रहा है, थीटा। और दूसरा एक तुम्हें याद रखना है कि if theta is small, मान लो आपका एंगल बहुत छोटा है, if theta is small तो हम साइन थीटा को क्या लिख सकते हैं? थीटा लिख सकते हैं। ये दोनों एजम्पशन लिख लो अपनी कॉपी में, पहला ये और दूसरा डायग्राम बना लो। फिर अपन आते हैं Time Period of simple pendulum पे।